श्रीश वाय नमस्त उभ्यम दोस्तों अभी हम आ चुके हैं बालोद और चलते हैं सीव महापुराण की कथा जहां हो रही जुंगेरा में वहां रानी तरही के पास जुंगेरा गाउं है वहां पर होने वाली है सीव महापुराण की कथा जो की सीहोर वाले पंडिजी आ करके यहां पर कथा करेंगे तो फिलाल अभी चलते हैं हम जुंगेरा और बालोद इस्टेशन आपको हमने दिखा गिया आप भी यहां आना चाहते हो तो दुर्ग इस्टेशन से बालोद के लिए गाड़ी आपको सुबह मिल जाएगी और बस से साधन हैं बस से भी आ सकते हैं फिल वाइज हमें यहां दादा जी मिले हैं अभी हमको यह बस इस्टेंट तक ले जाएंगे और च्छतिस गड़ में ऐसी कथा बार-बार हो रही है और बहुत ही भाग्य साली हैं बताइए दादा कैसे लग रहा है आपको बहुत ही हम लोग का भाग्य है जो इतना सूव आउसा मिला वक्त मिला कि उनके मुखाग बिंदू से हमको प्रवचन सुनने का भाग समय मिला जुंगेरा गाउं आएगा यहां से लगबग कितना किलोमेटर होगा हो यहां से तीन किलोमेटर है मात्र तीन किलोमेटर तो बस वाले की सवारी में मतलब लगबग 10-20 रुपे लेगा ने ने तीन रुपे पांच रुपे लेगा पांच रुपे लेगा लोग बखुन पढ़िया बताया आपने सिव की जो महीमा मिलती है ना थास लोगों मिलती है आज उनकी प्रेणा है बहुत बड़ी बिल्कुल हर मंदीर में आज दीपक जल रहा है पुजा पाठ हो रहा है तो फिलाल यहां पर रोड पे आ चुके हैं और देख सकते हैं बसे चल रही है और यह लगभग स्टेशन से मात्र 500 मिटर की दूरी पर है और यह बस हमारी लगदे ही गाइस तो दादा दी चलते हैं धन्यवाद प्रिश्वाय नमस्तु भ्याम फिलाला भी बस में बैड़ गया है और यह भी जुंगेरा के लिए हम निकल चुके हैं यहां से लगभग पीन किलुमेटर का यह संफर है सो गाइस बस से उतरने के बाद यह चोक मिल जायगा आपको यहां पर होटल स्वगर है देख सकते हैं यहां पर सहीत किसन चंद्र सेकर अमर रहे का एक आपको बोड मिल जाएगा और यहां से सीधा आपको चलना पड़ेगा पंडाल किस साइट पड़ेगा पंडाल के लिए यहां से सीधा जाना पड़ेगा जैसा कि आपने देख लिया जूंगेरा यहां पर लिखा हुआ है और पैदल भी आप यात्रा कर सकते हैं जा ब्रॉक बना हुआ है और उसी के निकट है यहां पर पंडाल जो की पूरा दोइक्ष्णा को मिल रहा है आपको यहां पर बहुत ही बड़ा लंबा चड़ा डोमसेट बना हुआ है तो फिलाल यहां तक का जो सफरता यहां पर एंड और मिलते हैं नेक्स ब्लोक में पूरा झाल झाल